हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज एक छोटा सा स्पेशल लेक्चर मैं आप सबको बता रहा हूँ, जिसमें हम जो बात करेंगे वो किसकी बात करेंगे बच्चों? हम बात करेंगे कि रूल्स, हम बात करेंगे rules for writing SI unit. किसी भी एसआई यूनिट को लिखने के लिए जो रूल्स है वो क्या क्या है ना। बड़ी छोटी सी चीज़ है, इसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन फिर भी हमें इसके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। मैं इसकी थोड़ी सी थिकनेस बढ़ा देता हूँ, ठीक है। हुई क्या बड़ी? बिल्कुल सही है। Full name of a unit always start with small letter. इसका मतलब क्या है कि ये हमेशा स्मॉल लेटर से स्टार्ट होना चाहिए, ना कि कैपिटल लेटर से। अपर केस में नहीं स्टार्ट होना चाहिए, लोअर केस में स्टार्ट होना चाहिए। जैसे मान के चलो कि भले न्यूटन बाबा ने न्यूटन अपनी एक थ्योरी दी है, तो ऐसा थोड़ी है कि अपन न्यूटन का ऐसा कैपिटल लेटर यूज करेंगे। अपन यूज कैसा करेंगे बच्चों? स्मॉल लेटर यूज करेंगे। इसको लिखने का तरीका न्यूटन होगा, लेकिन अगर न्यूटन की जगह केवल एन यूज कर रहे हो तब बात अलग हो सकती है। एम्पियर में भी स्मॉल आना चाहिए, कुलोम्स में भी सी आना चाहिए। दिख रहा है आप सबको? फिर इसके बाद रूल नंबर टू, अगर तुम सिंगल एक न्यूटन में से एन यू, मैंने तुम्हें बताया कि ये तो यूज कर ही नहीं सकते अपन, है ना। न्यूटन में से इस तरीके से तो यूज कर ही नहीं सकते अपन, यूज करेंगे तो ऐसे करेंगे। और अगर केवल तुम एक लेटर यूज करने वाले हो तो उसमें तुम कैपिटल लेटर या फिर अपर केस यूज कर सकते हो बच्चों। आगे चले बच्चों, दोनों चीज समझ में आ गई। तुम एक तो न्यूटन लिखोगे तो पूरा उसमें एन छोटा होना चाहिए, और अगर अकेले यूज कर रहे हो तो एन अकेला ले लो। Rules three, symbol of all other units are written in small letter. इसका मतलब क्या है कि अगर साइंटिस्ट के नाम वाला कोई लेटर आ रहा है तब तो यार कैपिटल और स्मॉल लेटर देखना जरूरी होता है, लेकिन अगर साइंटिस्ट आए ही नहीं, साइंटिस्ट मुंह ही नहीं लग रहा, तो इसका मतलब अपन सब चीजें किसमें लिखेंगे? स्मॉल लेटर्स में लिखेंगे बच्चों, स्मॉल लेटर्स में लिखेंगे। दिख रहा है तुम्हें ये कैंडला है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की यूनिट है, किलोग्राम मीटर सेकेंड। आगे चलते बच्चों, rules for writing SI unit four. Four क्या लिखा बच्चों की अगर हमारे पास एक किलोग्राम है, ये दस केजी है, तो उसके बीच में अगर स्पेस नहीं लगाया तो इनके बीच में क्या दिख जाएगा बच्चों? प्यार दिख जाएगा। इतना भी प्यार नहीं दिखाना है, ये दस केजी के बीच में गैप होना चाहिए। इसका मतलब क्या है? The space is left between the last digit of the numerical and the symbol of a unit. Unit के सिंबल और न्यूमेरिकल डिजिट के बीच में स्पेस होना चाहिए, याद रख लेना बच्चों। अगर मैं लिखता हूं दो सौ बीस वोल्ट तो बीच में गैप आएगा, ऐसा नहीं तुम इसको ऐसे लिख दो दो सौ बीस वोल्ट, है ना, इसमें दो सौ बीस वोल्ट स्पेस भी आएगा बीच में। आगे चलें, a unit do not have plural forms. इसका मतलब ऑब्वियस बात है यार, इसके पीछे एस नहीं लगा सकते, प्लूरल्स यूज नहीं कर सकते तुम, बहुवचन, प्लूरल्स मीन्स बहुवचन यूज नहीं कर कर सकते।
रूल नंबर सिक्स क्या कहता है बच्चों? रूल नंबर सिक्स कहता है कि full stop should be use to after. Full stop जो है ना वो यूज़ नहीं होना चाहिए, मतलब मीटर के बाद अगर तुम डॉट लगा रहे हो, जैसे मैंने लिखा सेवन मीटर और लगा दिया डॉट, गलत, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. इसका मतलब जैसे स्पेस लगा रखा बिल्कुल सही है, न्यूटन में भी एन स्मॉल नहीं लेंगे बच्चों, कैपिटल लेंगे अकेला, और अगर पूरा नाम यूज करें तो स्मॉल लेंगे बच्चों, सही है, स्पेस यूज हो रहा सही है, लेकिन डॉट लगा दिया गलती कर दी, ये गलत हो जाएँगे बच्चों। आगे चलो, अगर हाँ कोई स्टेटमेंट कंप्लीट हो रहा है, जैसे मैंने लिखा था लेंथ ऑफ है फलाना डीम का सेवन मीटर, तो स्टेटमेंट के बाद डॉट लगा रहा, तो ये डॉट स्टेटमेंट के लिए ना कि सेवन मीटर के लिए। आगे बात समझ में। <coughs> Rules for writing SI unit, no space use between the symbol of a unit. इसका मतलब क्या है, जैसे मान लो कि वर्क डन का फॉर्मूला है न्यूटन इंटू मीटर, तो इनके बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए, दोनों एक साथ होने चाहिए, इसमें नो स्पेस आना चाहिए बच्चों। सेवन मीटर के बीच में स्पेस आ सकता है, लेकिन सेवन मीटर के बाद अगर न्यूटन साथ में लग रहा है तो उनके बीच में स्पेस लगाने की जरूरत नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ गई बच्चों? ये सेवन रूल्स है जो हमें अच्छे से पता होने चाहिए। I hope you got it students, thank you very much.